इंग्लेंड के संसद ने एक कानून बनाया और इन दूनों से साइन करा लिया सारी सक्तियां ले ली गई अच्छुपचा बिठा दिया गया किसको राजा को क्या गारेंटी थी कि मेरी नहीं रद करेगी नहीं इसी के वंसर्स थी सब सब इसी में एलीजावेत आई है इसी में वेक्टूरिया आई है अभी इसी में आईगी कैट इस सब इसके खंदान के हैं सम जिसे बाबा और हुमायू रहा हैं सम उसी तरदानी के खंदान फिर से बवालोने लगा तब क्या हुआ इंगलेंड के संसद ने एक कानून बनाया और इन दूनों से साइन करा लिया सक्ति का बटवारा का गया कि जितनी भी राजनीटिक डिस्यूजन होंगे इंगलेंड का संसद लेगा राजा हस्तशेप नहीं करेगा कोई भी बीदेसी मामले में राजा हस्तशेप नहीं करेगा राजा को एक बजट दे दिया जाएगा राजा के पास कोई भी बीदेयक साइन करने के लिए जाएगा राजा उसे साइन कर देंगे या रानी उसे लोटा नहीं सकते हैं सारी सक्तियां ले ली गई सेम समझे ये जैसे भारत का राष्टपती हमारे यहां जब राष्टपती का पद बनाए रहा था तो यहीं कि महराजा से ले लिया गया महराजा और रानी से क्योंकि जो जो सक्तिया है राष्टपती को बुला सकता है राष्टपती भी बुला लेते हैं पाटी उटी फंक्सन उंक्सन के लिए क्या कर लेते हैं बुला लेते हैं कब फिल्म चला दियें देखने के लिए सब लोग मुगल गाड़न है उद्कार नाम होगे अमृत उद्यान और उसमें कभी लिट्टी चोखा लगव संसत के वीत अधिकारियों को निर्धारीत कर दिया गया घोष्णापत्र के आया था 1869 में कि इस घोष्णापत्र के नुशार राजा संसत के बिना अनुमती ना तो कोई कानून बना सकता है नहीं पुराने कानून को समाप्त कर सकता है राजा संसत के अनुमती के बिना कोई विक집 नई लगा सकता है. वित्य ततता सेना संजद के अंकर प्रैके क्या रहेगी. सजम्हाँ बहिए की नहीं घै? किसी को दिया. सारी सकतीय किसको देदी गई? संजद को. अच्चुपचा बैठा दिया गई जिसको? राजया को. अब राजा राणी के लिए बजट है, उनको जो करना है कर सकते हैं अच्छा खासा और वो खर्बो रुपया खर्च होते हैं, हमारे राश्ट्पती भी भी तो खर्च होता है, उनका पूरा जहा जाता है, पूरी स्कॉर्ट आती है, जहां जाते है, पूरी बढ़ियां से जहा पचास लग कर देते हैं तो भाग जाएगा करना यहां पी तो रेंटे पे चल जाएगा उतना मांगा उनका बहुत खर्चाता है राष्ट पती का लेकिन एक देश के लिए ना एक देश की प्रतिभा भी जुड़ी रहती है अब हमारे राष्ट पती है इसे जनरल भगी में पीठ है खराब न लगेगा उनके लिए महराजा एक्सप्रेस ट्रेन में चलती है वो ट्रेन में पूरा बेड्रूम लगा रहता है दीवान पलंग जो आप लोग को मिलेगा है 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 अरे तुमको तुमको खटिया मिल जाए बहुत है